एकदम से वक्त बदल दिए, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। ओ भाई मारो मुझे, मारो नहीं, मतलब मेरे को मत मारना, मेरे को मत मारना। मैं तो कह रहा हूं कि ये कह रहे हैं पाकिस्तानी क्रिकेट फैंस, जब से उन्होंने सुना है कि India थकी हुई टीम है, पाकिस्तान ने अगर 180 रन भी बना दिए तो India चेज नहीं कर पाएगा। भाई ये क्या कौन रहा है सब? अरे जनाब shoaib akhtar साहब, आप कह रहे हो क्या ये सब? और अगर कह रहे हो तो ये पाकिस्तान 186 के रन्स को डिफेंड क्यों नहीं कर पा रही है? हाय, मैं वो अभिषेक, आप देख रहे हो UNCUT. कुछ न्यूज रिपोर्ट्स की माने तो रावलपिंडी एक्सप्रेस shoaib akhtar साहब पटरी से उतर गए। नहीं, मेरा मतलब है ये है कि शोएब साहब कह रहे हैं कुछ ऐसा जिसकी वजह से बहुत खिल्ली उड़ाई जा रही है उनकी और उनकी वजह से पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की। लेकिन ऐसा क्या कह दिया जिसपे पाकिस्तानी फैंस बोलने लगे हैं कि मत बोलो भाई, दिल से बुरा लगता है। ट्विटर से लेकर इंस्टा सब जगह troll हो रहे हैं। कहा यह जा रहा है कि शोएब भाई बोल गए कि India तो आईपीएल खेल के थकी हुई टीम हो चुकी है, तो पाकिस्तान तो उनको आराम से हरा सकता है क्योंकि पाकिस्तान एकदम फ्रेश टीम है। भाई ऐसे कौन से साबुन से नहाते हो आप, इतनी फ्रेशनेस लाते कहां से हो आप? जिम्बाब्वे से खेल के? <laughs> अब क्योंकि यूएई dubai वाले प्लेइंग कंडीशंस बहुत हद तक इंडियन पाकिस्तानी प्लेइंग कंडीशन से मैच करते हैं, तो शोएब भाई ये बोल गए कि India और पाकिस्तान पहुंचेंगे फाइनल्स में और एंड में पाकिस्तान हरा देगा India को। हाँ, मतलब बहुत ही कन्वीनियंट सा नहीं हो गया शोएब भाई ये? मतलब बचपन में फेरी टेल्स इतनी सुन ली आपने शायद कि आज भी आप कुछ फेरी टेल्स ही बना बना के हैप्पीली एवर आफ्टर की कहानियां जो हैं इमेजिन करते जा रहे हो। यहां तक तो सब फिर भी ठीक था, लेकिन यह बात वायरल हो रही है कि शोएब भाई ने कहा कि India को बहुत दिक्कत होगी टारगेट चेज करने में अगेंस्ट पाकिस्तान, क्योंकि अगर Pakistan Team ने 180 या 170 रन का टारगेट भी दे दिया तो India गया, बाय बाय, खत्म, टाटा, फिनिश। क्योंकि वर्ल्ड कप अलग होता है और आईपीएल अलग। लेकिन फिर जो हुआ, अरे भाई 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 भाई, वर्ल्ड कप के मेन मैचेस शुरू होने से पहले वार्म अप गेम शुरू हुए। पाकिस्तान का मैच हुआ साउथ अफ्रीका से। सब कुछ पाकिस्तान के लिए बढ़िया ही चल रहा था, 186 रन बोर्ड पे लगा भी दिए थे। 187 का टारगेट चेस करना था साउथ अफ्रीका को, लेकिन जिस खतरनाक बॉलिंग लाइनअप की बातें आज भी हो रही हैं पाकिस्तान के लिए, वो 19 ओवर में 168 फॉर 4 ऑलरेडी लगवा चुका था अगेंस्ट साउथ अफ्रीका। फिर भी एडवांटेज पाकिस्तान के पास था क्योंकि आखिरी ओवर में यानी कि 6 बॉलों में 19 रन चाहिए थे बस। लेकिन यही चक्कर पड़ गया। आखिरी ओवर मिला हसन अली को, जो ऑलरेडी अपने 3 ओवर्स में पहले 30 रन खा चुके थे। पाकिस्तानी फैंस तब भी यही सोच रहे थे कि अगर अपनी इकोनॉमी रेट जो कि 10 रन पर ओवर का था उतना भी खा जाते हैं तो पाकिस्तान जीत जाएगा। बस फिर छन से जो टूटे कोई सपना जग सुना सुना लागे वाली बात हो गई। छक्का सिंगल छक्का सिंगल चौका और आखिर में फिर से रसीद दिया चौका। राजी वैंडर डसन ने कंप्लीट करी अपनी सेंचुरी सिर्फ 51 बॉल्स में और हसन अली पे लोग <laughs> हंसने लगे। एक ओवर में 22 रन, शाबाश मेरे चीता, शाबाश। India के अगेंस्ट भी यही फॉर्म रखियो भाई। मतलब 180 रन्स का टारगेट भी चेज कर लिया सामने वाली टीम ने और आखिरी ओवर में इतने रन खा लिए कि मेरे गली के बच्चे तक बोलने लग गए कि हसन भाई हाथ घुमाई नहीं डल रही है तो बट्टा ही डाल लो ना।
अब बच्चों को कौन समझाए कि ये तो गली क्रिकेट नहीं है ना, और ये पाकिस्तानी टीम को भी कौन समझाए कि ये गली क्रिकेट नहीं है ना। हाँ, वहीं दूसरी तरफ जिस इंडियन टीम को थकी हुई हारी हुई कहा गया था, उसके वार्म अप मैचेस तो देख लो एक बार। इंग्लैंड को 7 विकेट से हराया, एक ओवर पहले ही 189 का टारगेट चेस करके टोटल बनाया 192 फॉर 3।
ऑस्ट्रेलिया को 8 विकेट से हराया।
153 का टारगेट चेस करके टोटल बना 153 फॉर 1 इन जस्ट 17.5 ओवर्स। अब शोएब भाई आपको यही कह सकते हैं, फेंटी लगेगी आपकी टीम को बहुत बुरी अगर तैयारी पूरी ना हुई तो। बाकी समझ नहीं आता मुझे, कभी शोएब भाई कहते हैं पाकिस्तानी टीम को कोई देखने नहीं आएगा क्योंकि इतनी खराब टीम है, कभी कहते हैं पाकिस्तानी टीम सीधे ही फाइनल में जीत जाएगी। अब भैया एक तरफ रह लो, मतलब कभी अपनी मीडिया से troll होते हो, कभी इंडियन फैन से troll होते हो, कभी कभी तो अपने खुद के पाकिस्तानी फैन से भी troll हो जाते हो। नहीं शोएब भाई, don't get me wrong, we really love you, love your style, लेकिन प्लीज हाँ थोड़ा हल्का हाथ रखो, बस इतना ही कहूंगा एज अ क्रिकेट फैन। क्या लगता है शोएब भाई की बातें सच होंगी या नहीं? क्या इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का फाइनल होगा या नहीं? और उससे पहले इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मैच में किसके जीतने के चांसेस बेहतर हैं, नीचे कमेंट्स में बताओ या मेरे इंस्टाग्राम हैंडल @abhishek_manchanda_ पर भी बता सकते हो। मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हो UNCUT.